छजलेट कांड में बेटे अब्दुल्ला आजम को दो साल की सजा मिलने के बाद सपा के राष्ट्रीय महासचिव आजम खान बीमार हो गए हैं। बुधवार को आजम की रामपुर में चार में से तीन मामलों में पेशी होनी थी, लेकिन वो हाजिर नहीं हो पाए। आजम के अधिवक्ताओं ने आजम को बीमार बताते हुए हाजिरी की माफी मांगी और इस पर दो मामलों की सुनवाई के लिए अगली तारीख तय कर दी गई है, जबकि दो मामलों में गवाही पूरी हो चुकी है और अब 313 के तहत आरोपियों के बयान दर्ज होने हैं। सोमवार को मुरादाबाद की कोर्ट में आजम खान और अब्दुल्ला आजम की छजलेट मामले में पेशी हुई थी। इस दौरान दोनों को दो दो साल की सजा सुनाई गई थी। आजम खान के खिलाफ शहजाद नगर थाने में दर्ज भड़काऊ भाषण के मामले में सुनवाई पूरी हो चुकी है और इसके अलावा उनके बेटे अब्दुल्ला आजम के दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में भी सुनवाई पूरी हो चुकी है। इन दोनों ही मामलों में 313 के तहत बयान दर्ज कराने के लिए आरोपियों को तलब किया जा चुका है। कोर्ट की ओर से इस मामले में बुधवार को सुनवाई की तारीख नियत थी, लेकिन सुनवाई नहीं हो सकी। जयप्रदा के दो मामलों में भी सुनवाई टल गई। पूर्व सांसद जयप्रदा के दो मामलों में गवाह नहीं पहुंचे और इसके चलते इन मामलों की सुनवाई नहीं हो सकी। उनके खिलाफ 2019 में आचार संहिता के उल्लंघन के मामले में सुनवाई कोर्ट में विचाराधीन है। इस मामले में बुधवार को गवाही होनी थी, लेकिन वो नहीं हो पाई। इन मामलों में अगली सुनवाई 23 फरवरी को होगी।